नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel the knowledge plaza में। उम्मीद करता हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, आज UPCATET 2021 से रिलेटेड बहुत बड़ी खबर आ रही है। बहुत बड़ी खबर क्या है, जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट आ चुकी है, इसकी Exam date का अनाउंसमेंट हो चुका है। तो इसी के बारे में इस वीडियो के माध्यम से आपको समझाएंगे। इस वीडियो में आपको क्या-क्या मिलेगा, तो इसमें हम आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट बताएंगे और Exam date बताएंगे। उसके बाद ऑनलाइन बैच जो हम स्टार्ट कर रहे हैं वो कब से करेंगे ये बताएंगे और फुल syllabus इसका डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पर। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे उनके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस बार जो 16 और 17 जून को जो परीक्षा होनी है अपनी UPCATET की, ठीक है। UPCATET कब होगा, तो 16-17 जून को होगा, ठीक है। और इसका जो पेन का कलर चेंज करें, यहाँ पे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से होंगे, तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे 20 फरवरी से 30 जून तक, 20 फरवरी से 30 जून तक इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग एक बात समझेंगे, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से होंगे, तो बीस फरवरी से 20 फरवरी से 30 जून तक, ठीक, ये आपके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होंगे। और Exam date कब की है, तो अभी हमने आपको बताया था 16 और 17 जून को, 16 और 17 जून, ठीक है। यहाँ से आपकी जो Exam date है ये, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे क्या है हमारा जो ऑनलाइन बैच कब से स्टार्ट होगा, तो ऑनलाइन बैच हमने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था। तो ऑनलाइन बैच हमारा 1 मार्च से स्टार्ट हो रहा है, तब तक आप लोग जुड़ते रहिए। अभी तक 115 लोगों का कमेंट आ चुका है कि आप लोग स्टार्ट करिए। जब तक 200 लोग कमेंट नहीं करेंगे तब तक हम अपना बैच स्टार्ट नहीं करेंगे। तो आप अपने सहपाठी लोगों को जल्दी से जल्दी जोड़ते रहिए, जिससे कि हमारा जो ये बैच है वो स्टार्ट हो सके, ठीक है। तो फुल syllabus इसका क्या है, इसका फुल syllabus, इसका फुल syllabus देखिए यहाँ पे फुल syllabus इसमें देखो फिजिक्स आता है, फिजिक्स के कितने क्वेश्चन आते हैं, तो फिजिक्स के 25 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। केमिस्ट्री के कितने आते हैं, केमिस्ट्री के 25 क्वेश्चन आते हैं, बॉटनी के भी 25 क्वेश्चन आते हैं। और नीचे क्या है, नीचे देखो जूलॉजी है, जूलॉजी के भी 25 क्वेश्चन आते हैं। और मैथ है, मैथ के 20 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। और जीएस इसके भी 20 क्वेश्चन आते हैं। अब बचा agriculture, agriculture के कितने आते हैं, तो 60 क्वेश्चन आते हैं। टोटल कितने आते हैं, तो टोटल आते हैं इसमें 200 क्वेश्चन। टोटल कितने क्वेश्चन आते हैं, तो टोटल आते हैं 200 क्वेश्चन, ठीक है। 200 हो गए होंगे हमारे। देखो 60 agriculture हो गया, 20 जीएस हो गया 80 और 20 मैथ हो गया 100 और 25 जूलॉजी बॉटनी 25 25 50 150 हो गए और फिजिक्स केमिस्ट्री 25 25, तो 200 पूरे क्वेश्चन हो गए, ठीक है। अब आप लोग जैसे जीएस है, जीएस में क्या क्या आता है, तो जीएस में इकोनॉमिक्स नहीं आती है और ये जो है ज्योग्राफी, हिस्ट्री और पॉलिटी, इसके क्वेश्चन आ जाते हैं। और तीन चार क्वेश्चन जो है करंट अफेयर्स के होते हैं। तो आप लोग जुड़े रहिए हमारे चैनल से, पूरा syllabus आपको कराया जाएगा। दो महीने में पूरा syllabus ख़त्म हो जाएगा, मार्च अप्रैल आपका चलेगा। आपके जो मई होगा, मई में आपको प्रैक्टिस सेट कराए जाएंगे। तो आप लोग ऐसे ही जुड़े रहिए। अब देखो यहाँ पे जैसे agriculture है, agriculture में क्या क्या आता है, तो agriculture में देखो एग्रोनॉमी आती है, एग्रोनॉमी होती है, इसके कितने क्वेश्चन होते हैं, सबसे ज़्यादा इसके बीस क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। फिर Horticulture होती है, Horticulture के कितने होते हैं, तो Horticulture के दस क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। इसके बाद इसमें आती है इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग के कितने क्वेश्चन होते हैं, तो इसके भी दस क्वेश्चन होते हैं। कितने क्वेश्चन हो गए, चालीस क्वेश्चन हो गए इसके, ठीक। बीस क्वेश्चन बचे, वो बीस कितने के आते हैं, Animal Husbandry, दस क्वेश्चन इसके Animal Husbandry के आते हैं, Animal Husbandry के दस क्वेश्चन, और दस क्वेश्चन बचे, दस क्वेश्चन किसके आते हैं, तो सॉइल साइंस के, ठीक है, सॉइल साइंस के दस क्वेश्चन आते हैं। जब सॉइल साइंस के दस क्वेश्चन नहीं आते हैं, अगर कभी-कभी ऐसा होता है सॉइल साइंस के पाँच ही क्वेश्चन आते हैं, सॉइल साइंस के केवल पाँच क्वेश्चन आते हैं, तब यहाँ Horticulture में बढ़ जाता है, Horticulture में पंद्रह क्वेश्चन हो जाते हैं। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे। और जब हम अपना बैच स्टार्ट करेंगे उससे पहले आप लोगों को एक वीडियो पूरा इसका मिलेगा, फुल syllabus आपको डिस्कस किया जाएगा। इसमें फिजिक्स में क्या-क्या पूछा जाएगा, केमिस्ट्री में क्या-क्या पूछा जाएगा। ये जो है ये PAG ग्रुप वालों के लिए है, PAG ग्रुप वालों के लिए, ठीक है, PAG ग्रुप वालों के लिए है ये। अगर बायो ग्रुप वाले कोई कमेंट करेंगे या मैथ वाले तो उनका भी syllabus डिस्कस कर लिया जाएगा और उनके लिए भी क्लास जो है वो स्टार्ट कर दी जाएंगी। तो आप लोग ऐसे ही जुड़े रहिए हमारे चैनल से। और यहाँ पे आपको दिखा दें जो इस बार कौन परीक्षा कराएगा, तो इस बार मेरठ परीक्षा करा रहा है, मेरठ कृषि विश्वविद्यालय जो है वो परीक्षा करा रहा है, ठीक है। टोटल चार इसमें यूनिवर्सिटी हैं हमारे प्रदेश में इसकी सरकारी, उसी में एडमिशन आपको मिलता है। इसके एक एक दो दो कैंपस भी बने हुए हैं, जैसे CSA है, इसका कैंपस एक इटावा में है और लखीमपुर खीरी में है, और अपना जो ND है इसका एक आजमगढ़ में कैंपस बना हुआ है, एक अकबरपुर में बना हुआ है, ठीक है। ऐसे ही बांदा है, इसका भी कोई कैंपस नहीं है, लेकिन हो जाएगा कुछ दिनों में। तो ऐसे ही एक बचा जो मेरठ है, ठीक है। तो ये मेरठ इस बार परीक्षा कराएगी। अब पेपर पैटर्न कैसा रहेगा वो तो हमने आपको बता दिया, दो सौ क्वेश्चन के जो हैं दो सौ क्वेश्चन रहेंगे इसमें, और कौन-कौन से सब्जेक्ट होंगे वो भी आप लोगों को डिस्कस कर दिया है यहाँ पे, ठीक है। Physics, chemistry, botany, zoology, math, GS, agriculture, और agriculture में क्या क्या है ये सब हम आपको बता चुके हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो में केवल इतनी ही आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी कि आप लोगों का जो है Exam date क्लियर हो गया है सोलह सत्रह जून को, मतलब एक महीने केवल देर हुआ है कोरोना की वजह से। वैसे ये पंद्रह सोलह मई में होता है, ठीक है। तो आप लोग ऐसे ही जुड़े रहिए और जो लोग जो क्रैश कोर्स करना चाह रहे हैं वो लोग कमेंट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे जो ये चैनल है वो टॉपर लोगों के द्वारा पिछली वीडियो में हम आपको समझा ही चुके हैं, आप लोगों को फ़ोटो भी दिखाया था टॉपर लोगों का, उन्हीं के द्वारा आपको यहाँ से क्लासेस मिलेंगी, ठीक है। जो UPCATET वगैरह में टॉप कर चुके हैं उन्हीं लोगों के यहाँ से आपको, उन्हीं लोगों के द्वारा आपको जो है वीडियो लेक्चर प्रोवाइड कराए जाएंगे, ठीक है। अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे, आप लोग जुड़े रहिए, कौन सी यहाँ पे ऑनलाइन जो ऑफलाइन जो कुछ बच्चे ऑफलाइन कोचिंग करना चाह रहे हैं उनके लिए हम अगली वीडियो लेके आएंगे, तो उसमें बताएंगे कौन सी आपकी सबसे बेस्ट agriculture की कोचिंग है, ठीक है। तो आप लोग जुड़े रहिए ऐसे ही। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को जो जानकारी दी गई है वो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो और पसंद आई हो तो इसको शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जुड़े रहिए।